आपके साथ मैं हूँ ललित प्रजापती शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ बोपाल से बड़ी खबर बड़ा सियासी अपडेट बीजेपी ने लोकसभा प्रभारी घोशित कर दिये हैं सभी 29 लोकसभा सीटों के लिए प्रभारी बनाए दिये गए हैं सह सहीँजक की खबर है बीजेपी ने लोकसभा चुनाओ की तयारियां तेज बहुत तेज कर दी है की पूरु सांसद आलोक संजर बोपाल सीट पर आलोक संजर सहीँजक है इंदोर में समेर सिंग सोलंकी को जотьफिबारी जबके सथिब्मेदारी के दीखिबी है है इन दौर में रवी रावलिया जबल्पुन में सदानंद गोड़ बोले संयोजक बनाए गए हैं सहयोगी वासू इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं वासू आज ही क्लस्टर लीडर को लेकर बड़ा फैसला और अब 29 लोग समसीटों पर प्रभारी संयोजक सह संयोजक ये तेज नहीं ये बहुत तेज तैयारी है जे उसके लिए तमाम तैयारिया जो हैं वो जरूरी है चाहे लोगसबा प्रभारी की बात हो सह सहयोजक की बात हो और यही वो तमाम महत्मूर लोग होंगे जो टिकेट देने का क्राइटेरिया क्या होगा कैसे चुना अभियान को आगे बढ़ाया जाएगा इन तमाम चीज़ो और बीजे पी को जिताने के लिए पूर जोर प्यास करते हुए नजर आएंगे दूसरी तरह कांगरीस भी लगातार तैयारिया कर रही है कांगरीस भी दावा कर रही है कि हम लोग 2-30 सालों के जो चुना हूएं उससे बहतर करेंगे उससे अच्छा करेंगे लेकिन बीजे भी का सामना करना इस वक्त कांग्रेस के लिए बहुत मुश्किल कहीं ना कहीं जो है वो नजर आ रहा है हाला कि देखना होगा ये चुनाओ है राजनीती ये राजनीती में कब क्या हो जाए कोई कह नहीं सकता और बहुत बड़ा अंदाजा लगाना और सठीक अंदाजा लगा जी एक बात और है मैं चुनवारा को देख पा रहा हूँ वासू संयोजक शेश्राओ यादाओ यूमा भारती के काफी करीब ही रहा करते थे किसी दोर में और जिम्मेदारी मिली है दिवाकर को प्रभारी की जबकि ये सीट चुनाओती है अभी भी निशे दोर पर देखी 2019 के चुनाओ में यही एक वो सीट है कमलनाथ का गड़ चिनवारा को कहा जाता है और यही सीट बीजेपी से चूप गई थी वाकि 28 सीटों पर बीजेपी चुनाओ जीतने में काम्याब हुई थी और उस समय भी कॉंग्रेस के कई दिगज नेता अलग गलग सीटों पर चुनाओ लड़ रहे थी लेकिन वो सभी हार गए थे पर कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ चिनवारा में अपना गड़ बचा कर ले गए थे दो तेइस में जो विदान सभा के चुनाओ हुए उसमें भी अगर आप देखें तो सातों सीटों पर चिनवारा ज चलिए बहुत बहुत धन्यवाद वासु इस तो तमाम जानकारी के लिए बीजेपी ने अपने लोगसभा प्रभारी घोशत कर दिये हैं इसी बात के जानकारी दे रहे थे सही हुगी वासु बीजेपी ने अपने लोगसभा प्रभारी घोशत कर दिये हैं सभी 29 जो लोगसभा सीट है उन पर जिम्मेदारी संयोजक सह संयोजक और प्रभारी इनके नाम का एलान किया गया है चलिए लिपूरी लेस्ट आपको बता दे बीजेपी ने एलान कर दिया है अपने प्रभारियों का सह प्रभारियों का और संयोजकों का मुरेना भिंड गौलियर गुना इन तमाम जगों से एलान किया गया है चुनवाडा से भी एलान किया गया है यही एक जुसीट है वो चुनोती बनी हुई है बीजेपी ने लोगसभा चुनाओ की तैयारियां तेस कर दी है जल्दी उमिद्वारों का एलान कर दिया जाएगा जिनता पर्टी में और न सिर्फ लोगसभाक द्रिश्टी से और शुरू से प्रारम से यह प्रमुकार योजन रहा है और समुचे देश में जिस तरीके से गाउं चलो घर चलो अभ्यान जो है यह हमारे प्रमुकार करम है और हमारे प्रतेक प्रदेश से लेकर जिले मंडल तक के हमारे मुर्चा प्रकुस्टों के सभी वरिष नेता गाण सभी जन प्रतनी दी गाण और इस कारकरम से जूड़ रहे हैं और हमारे सभी गाउं में हमारे प्रतेक जिम्मेदार आधिकारी पदाधिकारी और वहाँ प वहां पर विभिन कारी योजना है जो निश्चित सुनिश्चित की गई है उसमें एक दिन एक राज 24 घंटे पूरे वहें पर रहेंगे किसी कार करता क्या हो जन कहीं विश्राम रातरी विश्राम इस तरीके की योजना है ऐसा 36 गड़ ही नहीं पूरे देश में ऐसा एक भी प योजना कि उनका विये सफलता पूर्रो णिश्वादन करें सभी जिले स्तर पर इसके कारिशना बन चुकी यह रचना बन चुकी हैं और सभी के जिम्म्धारी के अनुशार और सभी को इसमें लगने का आवान किया गया कार यूजना में और यह सवक्त हुआм चलने वाली प तरहेतिक गढ़ में विदानसब्स नोह के दर्मियान, 36 गढ़ वासियों, सभी समाज के लोगों ने, सभी वर्ग के लोगों, सभी शैत्रों में, भारती जनता पार्टी को अपना आशिरुवात दिया है, भारती जनता पार्टी की जो कार यूजना है, आदरने प्रधान मंत्री की जो कल्यान करी यूजना है जो गाउं के लिए हो गरीब के लिए हो किसान के लिए हो सभी वर्ग के लिए हो और उसे शहर स्युकार किया है और ये सारी यूजनाओं के संबंद में प्रतेक हमारे गाउं में जो जाएंगे हमारे पदाजी कारीकार क और इस पर चर्चा बाच्ची और जो लाभारती हैं जो हमारे अन्य उन्हीं योजनाओं से जोड़ेवे लोग हैं अन्य समाज हैं शेत्रे के अन्य विशेश रखती हैं और सभी से बाच्ची चर्चा करके और न्यूज एटीन की खबर पर लगी है मोहर महतारी वंदन योजना एक मार्च से लागू होगी कल सुबह दस बजे रेट क्रोस भवन में प्रशिक्षण होगा महिलाओं को प्रतिमाह हजार रुपे दिये जाने हैं आविदन भने की प्रक्रिया निशुल्क होगी एक महतारी वंदन योजना का लाग न्यूज एटीन ने ये सबसे पहले आपको बताया था महतारी वंदन योजना एक मार्च से लागू हो सकती है और आखिरकार वही हुआ कल सुबह दस बजे रेट क्रोस भवन में इसका प्रशिक्षण भी होना है महिलाओं को प्रतिमाह हजा रुपए दिये जाने है स्योजना के तहल गरिया बंद्वे 24 फरवरी से राजिम कुम्भ का आगाज होना है राजिम त्रिवेणी संगंपन मेले का आयोजन आठ मार्च तक होगा इससे लेकर राजिम धर्मस्व मंत्री विज्मोहन अगरवाल ने अधिकारियों की बैठक ल रहे अगरवाल ने कुम्भ को लेकर अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिये हैं ही है तो अब छतीजगः का यह राजिम कंब कल्प्र भी घव भी होगा दिव भी होगा और सधू संग्वन हात्मा संक्रा चारजी महा मंणलेष ξच्व सब आएंगे और कि समय कम बचा हैं हर बार तीन मेहने की तैयारी में होता है इस बाद एक मेहने की तैयारी में हम कर रहे हैं तो हमारी कोशिस होगी उसके बाद भी यहाँ पर अच्छी से अच्छी व्यास्पा हो सके बिलास्पुर में हुए है न्यूजेटीन की खबर का सर अवैद खनेज खदानों पर प्रशाशन ने शिकंजा कसा है आठ क्रशर सील कर दिये गए हैं चार कोल डिपो को नोटिस जारी किये गए हैं चौतिस वाहनों पर कारवाई की गई है न्यूजेटीन ने प्रमुक्ता से खबर दिखाई थी किस तरह से अवैद खनान और ब्लास्टिंग के चलते आसपास के कई गाउं परेशान है और आखिरकार उसका बड़ा असर हुआ न्यूजेटीन पर प्रमुक्ता से खबर दिखाई जाने के बाद प्रशाशन ने शिकंजा कसा है अवैद खनेज खदानों पर बड़ी कारवाई की गई है आठ क्रशर सील कर दिये गए है चार कोल डीपो को नोटिस जारी किया गया है चौतीस वाहन इन पर भी कारवाई की गई है न्यूजेटीन ने प्रमुक्ता से ये खबर आपको दिखाई थी कितनी ये खतरनाक है अवैद ब्लास्टिंग किस तरह से खतरनाक हो रही थी आसप बिलास्टुर के मस्तूरी इलाके में अवैद खदानों का खेल जारी है जबकि इन खदानों की लीज खत्म हो गई है उसके बाद भी यहाँ अवैद तरीके से अधिकारियों से साट गाट कर ये खदाने चल रही है इन खदानों में बड़े पैमानुपर डेटोनेटर लग जिसकी वजह से पचास से जादा गाओं के लोग देहशत में जीने को मजबूर हैं देखिए मस्तुरी छेत्र में लगभग 30 की करीब क्रेशा प्लांट और खदाने हैं लेकिन वहां जो खनीज अधिनियम जो होता है उसके तहट वह कोई काम वहां नहीं हो रहा है उसकी गाइ जबकि देखने में आ रहा है कि मस्तुरी छेत्र में खनीज निरिच्छक से लेकि खनीज के अधिकारी तक मैंने अभी तक यह नहीं सुना कि वहां जाको कोई दवराव किये हैं अवैत संचालित खदानों में ब्लास्टिंग के वज़ा से इलाके में कई मकानों में दरार पड़ गई है इस इलाके के कोसम डीए गाओं में न्यूज 18 की टीम पहुँची यहां एक भी ऐसा मकान नहीं दिखा जिसमें दरारे ना हो हर घर में सुरंग दिखाई दी गाओं के लोगों से बादश्रीत के बाद न्यूज 18 की टीम उन खदानों तक भी पहुँची जहां धमाकों के खेल को खेला जाता है ब्रिल मशीनों से खदानों में खुदाई जारी थी वहीं कुछ लोग ब्लास्टिंग के लिए डेटोनेटर लगाते भी दिखाई दिए इस वक्त मैं ग्राउंड जीरो पर मौजूद हूँ इस इलाके में अवैत खदानों में ब्लास्टिंग का खेल जारी है हाई कोट के निर्देश की बावजूद इस खेल पर रोक नहीं लगाई चारही दूसरी तरफ इलाके के लोग दहशत में जी रही है बलास्टिंग से न्यूज 18 के लिए उमेश मौरी की रिपोर्ट